Hello everyone, welcome to our YouTube channel Sanra Advance Education. This is Computer Science of class second and the book name is IT Click. In this book I am going to teach you lesson 2. The name of the lesson is Parts of a Computer. बच्चों, आज के इस लेसन में हम Computer के पार्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। Computer के पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं और उनका क्या-क्या यूज़ होता है, इन सभी के बारे में आज के इस लेसन में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं लेसन को। A human body is made up of different parts. देखिए, जो ह्यूमन की बॉडी है, जो मानव शरीर है, वो अलग-अलग पार्ट से मिलकर के बना हुआ है। Each part has a special work to do. और हर एक पार्ट का अपना अपना कोई ना कोई स्पेशल काम है। जैसे आँख है, आँखों का क्या काम होता है? देखने का काम होता है। कान का सुनने का होता है, नाक का सूंघने का होता है। तो जो बॉडी के पार्ट्स हैं उनका सभी का अपना अपना अलग अलग कुछ ना कुछ काम होता है। In the same way a computer is made up of different parts. उसी तरीके से, जिस तरीके से मानव की बॉडी, मनुष्य की बॉडी, हम लोगों की बॉडी अलग अलग पार्ट से मिलकर के बनी हुई है, उसी तरीके से Computer की बॉडी भी अलग अलग पार्ट से मिलकर के बनी हुई होती है। All these parts together make a computer work. सारे ये जो पार्ट होते हैं, सारे पार्ट मिल करके Computer को काम करने लायक बनाते हैं। A computer is a machine that has four main parts. Computer एक मशीन है जिसके चार फोर मेन पार्ट होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? Monitor, keyboard, CPU and mouse. ये Computer के फोर मेन पार्ट्स होते हैं। अब हम इन सभी को एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहले Monitor के बारे में हम बात कर लेते हैं। A monitor look like a monitor looks like a TV screen. जो Monitor है वो एक टीवी स्क्रीन की तरह दिखता है। देखिए, ये आपका Monitor है और ये टीवी है, और आज के टाइम के जो टीवी हैं वो भी बिल्कुल सेम ऐसे ही लगते हैं, Monitor की डिस्प्ले ही होती है same. It shows the text typed in, typed in and work done by us. ये हमें क्या दिखाता है? जो हमारे द्वारा कोई भी काम किया जाता है और टाइपिंग की जाती है, टाइप जो हम टेक्स्ट टाइप करते हैं उन सबको ये स्क्रीन पर दिखाता है। मतलब उस सारे काम को हमें दिखाने का काम करता है। It also displays the result. इसके अलावा ये रिजल्ट भी डिस्प्ले करता है। जो भी हम काम करते हैं उसका रिजल्ट ये हमें डिस्प्ले करता है। Keyboard के बारे में बात कर लेते हैं। A keyboard has many buttons which are called keys. Keyboard में बहुत सारे बटन होते हैं जिनको कीज़ कहा जाता है। देखिए, ये हमारे सामने एक Keyboard दिखाया गया है जिसमें बहुत सारी कीज़ हमारे सामने, मतलब ये जो Keyboard के बटन होते हैं इनको क्या बोला जाता है? कीज़ बोला जाता है।
A keyboard is used for typing letters, words, numbers and special symbols. जो Keyboard है उसका यूज़ लेटर्स को टाइप करने के लिए, वर्ड्स को टाइप करने के लिए, नंबर्स को और कोई जो स्पेशल सिंबल्स होते हैं उनको टाइप करने के लिए किया जाता है। A standard keyboard has 104 keys. एक जो स्टैंडर्ड Keyboard होता है उसमें कितनी कीज़ होती हैं? 104 कीज़ होती हैं। अब हम C.P.U. के बारे में बात कर लेते हैं। CPU stands for central processing unit. जो C.P.U. है उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होती है उसका पूरा नाम। CPU is called the brain of a computer. और C.P.U. को Computer का ब्रेन भी कहा जाता है। ब्रेन क्या होता है? दिमाग। Computer को क्या कहा जा, C.P.U. को क्या कहा जाता है? Computer का ब्रेन कहा जाता है। It's it helps a computer to think and do all its work. ये जो C.P.U. है वो Computer की हेल्प करता है सोचने में और जितने भी वो काम करता है उनको कराने में इसकी हेल्प करता है। सारे काम जो होते हैं वो इसी के द्वारा किए जाते हैं। It also helps a computer to remember things. इसके अलावा एक Computer को बहुत सारी बातें याद, मतलब कुछ टास्क है, कुछ वर्क है, ऑपरेशंस जो है उनको काम, उनको याद दिलाने में इसकी हेल्प करता है। All the other part of a computer are attached to the CPU by wires. और बाकी के जो भी पार्ट्स होते हैं Computer के वो C.P.U. से अटैच्ड होते हैं, C.P.U. से अटैच्ड होते हैं वायर्स के द्वारा। जो वायर होती हैं उनकी हेल्प से बाकी के जो पार्ट्स होते हैं वो Computer से अटैच्ड होते हैं। अब हम Mouse के बारे में बात कर लेते हैं। A computer mouse has two buttons on it. जो Computer Mouse होता है इसमें कितने बटन होते हैं? दो बटन होते हैं, टू बटन होते हैं। It is use to point, move and select any item on the computer screen monitor. देखिए इसका यूज़ क्यों किया जाता है? पॉइंट करने के लिए। जैसे ये हमारा क्या है, ये कर्सर है। अब मैं आपको इसकी हेल्प से आपको पॉइंट करके बता रही हूँ और ये मूव भी कर रहा है ना, तो ये इसका क्या यूज़ करने, क्या यूज़ होता है इसका? पॉइंट करने के लिए, मूव करने के लिए और किसी भी आइटम को सेलेक्ट करने के लिए। Computer की जो स्क्रीन होती है, Monitor की जो स्क्रीन होती है Computer Monitor की, उसकी स्क्रीन पर किसी भी आइटम को सेलेक्ट करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं? Mouse का यूज़ करते हैं। ये आपके सामने Mouse की पिक्चर दी गई है। A mouse also helps us to draw pictures and play games. जो Mouse होता है वो हमारी हेल्प करता है, क्या करने में हेल्प करता है? पिक्चर्स को ड्रॉ करने में भी हेल्प करता है और गेम खेलने में भी हेल्प करता है। More parts of a computer. अब हम Computer के कुछ और पार्ट्स के बारे में भी पढ़ेंगे। Apart from the four main parts, there are some other parts of a computer which can be attached to it for different functions. ये जो पार्ट हमने फोर पार्ट पढ़े हैं, इनके अलावा भी कुछ Computer के पार्ट्स होते हैं जो इससे अटैच्ड होते हैं अलग-अलग फंक्शन के लिए।
सबसे पहले क्या है? Printer है। A printer is use to print the text और पिक्चर्स ऑन पेपर। जो Printer है उसका यूज़ किया जाता है पेपर पर प्रिंट करने के लिए। प्रिंट आप क्या कर सकते हैं, कोई भी पिक्चर्स या फिर टेक्स्ट को प्रिंट कर सकते हैं पेपर पर। तो पेपर पर जब हम टेक्स्ट या पिक्चर को प्रिंट करते हैं तो उसके लिए हमें किसकी ज़रूरत होती है? Printer की ज़रूरत होती है। It can print both in black and white and colour. और हम जो ये Printer होते हैं इनसे हम ब्लैक एंड वाइट और कलर प्रिंट भी निकाल सकते हैं। दोनों तरीके के प्रिंट हम इससे निकाल सकते हैं। The printed copy on paper is called the hard copy. अब देखिए जो प्रिंटेड कॉपी होती है पेपर पर, जो हमने कोई भी पिक्चर या फिर टेक्स्ट को प्रिंट किया है ना, उसको हम हार्ड कॉपी कहते हैं, है ना। The commonly use printers are, जो ज़्यादा यूज़ किए जाने वाले, सामान्यतः यूज़ किए जाने वाले Printers हैं वो कौन कौन से हैं? Dot matrix printer, inkjet printer and laser printer. ये कुछ कॉमन यूज्ड Printer हैं। अब हम बात करते हैं Microphone की। A microphone is used to record our voice and different sounds into a computer. जो Microphone है उसका यूज़ किया जाता है वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए, जो हमारी आवाज़ है, वॉइस है, उसको रिकॉर्ड करने के लिए या कोई दूसरी साउंड है उसको Computer में रिकॉर्ड करने के लिए Microphone का यूज़ किया जाता है। It also help us to talk to our friends through internet internet. और इसके अलावा मान लिया हमें अपने फ्रेंड से इंटरनेट पर बात करनी है तो उसके लिए भी हमें Microphone की ज़रूरत होती है, तो ये हमारी उसमें भी हेल्प करता है। Speakers के बारे में पढ़ लेते हैं। Speakers allow us to listen music and hear sound effect stored in a computer. Speaker का यूज़ किया जाता है किसी भी साउंड को या म्यूज़िक को जो Computer के अंदर स्टोर है उसको सुनने के लिए। म्यूज़िक सुनते हैं ना, गाने सुनते हैं या गाने वगैरह सुनते हैं या फिर कुछ दूसरी चीज़ भी अगर सुनते हैं तो उसके लिए Computer से जो भी हम सुन रहे हैं उसके लिए Speaker की हमें ज़रूरत होती है। Speaker हमारी हेल्प करता है। अब हम बात करते हैं डीवीडी की। डिजिटल वीडियो डिस्क इसकी फुल फॉर्म होती है। A DVD is round in shape. जो डीवीडी होती है वो शेप उसकी कैसी होती है, उसका जो आकार होता है वो कैसा होता है, राउंड होता है, गोल होता है। It is use to store a lot of information. और इसका यूज़ किया जाता है मतलब बहुत सारे इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए डीवीडी का यूज़ किया जाता है। It is shiny disc that runs in the DVD writer. ये शाइनी मतलब चमकीली डिस्क होती है, इसमें शाइनिंग शाइन करती है, इसलिए इसको शाइनी बोल दिया है। It is shiny disc that runs in the DVD player. एक शाइनी डिस्क होती है जिसको डीवीडी प्लेयर में चलाया जाता है, जो डीवीडी प्लेयर में चलती है। The DVD writer is fixed in the CPU. और जो डीवीडी राइडर होता है वो किसमें फिक्स होता है? C.P.U. में फिक्स होता है। C.P.U. के अंदर क्या होता है? डीवीडी प्लेयर होता, डीवीडी राइडर होता है जिसमें हम डीवीडी को चलाते हैं।
अब हम बात कर लेते हैं इस लेसन में एक्सरसाइज की। First one is objective type questions and tick right the correct option. जो करेक्ट ऑप्शन है हमें उसको क्या करना है, टिक करना है। First one is C D stand for. C D की फुल फॉर्म क्या होती है? Control disk, computer disk, cover disk या फिर कंपैक्ट डिस्क। तो जो सी डी होती है उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? कंपैक्ट डिस्क होती है। Next one, the printed copy on paper is called. देखिए अभी मैंने आपको पढ़ाया था कि जो हम पेपर प्रिंट की हेल्प से जो पेपर निकालते हैं, पिक्चर निकालते हैं, कोई इमेज निकालते हैं पेपर पर, तो वो प्रिंटेड कॉपी क्या होती है, क्या कहते हैं उनको? सॉफ्ट कॉपी कहते हैं, रिकॉर्ड कॉपी कहते हैं, हार्ड कॉपी कहते हैं या फिर कुछ भी नहीं कहते हैं, तो हम उसको कहते हैं hard copy. A dash helps in playing games and drawing pictures. इनमें से कौन सा ऐसा आइटम है, कौन सा ऐसा पार्ट है Computer का जो हमें हेल्प करता है गेम खेलने में और पिक्चर को ड्रॉ करने में? Keyboard है, Keyboard से तो बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा। Mouse, Mouse सही है इसका option, this is correct. Next one is fill in the blanks. There are four main parts of a computer. Computer के फोर मेन पार्ट होते हैं। The standard keyboard has 104 keys. एक स्टैंडर्ड Keyboard में कितनी कीज होती हैं? 104 कीज होती हैं। A mouse has two buttons on it. जो Mouse होता है उसमें कितने बटन होते हैं? टू बटन होते हैं। A microphone is use to record our voice into a computer. जो Microphone होता है उसका यूज किस लिए किया जाता है Computer में? अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए। अब हम बात करते हैं ट्रू फॉल्स की। The buttons on a keyboard are called keys. जो Keyboard में बटन होते हैं उनको क्या कहते हैं? कीज कहते हैं। ये ट्रू है। जो Keyboard के बटन होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? कीज कहते हैं। Dot matrix is a kind of printer. True. Dot matrix printer का एक प्रकार है, काइंड है। Speakers are use to play sound. Speakers का यूज हम साउंड प्ले करने के लिए करते हैं, ये भी सही है। A printer shows the text on the monitor. जो Printer है वो क्या करता है? टेक्स्ट जो होता है हमारा उसको Monitor पर शो करता है, ये तो आपका फॉल्स है। किस पर करता है वो? एक पेपर पर शो करता है। जो Printer होता है उसमें हम क्या करते हैं, कोई भी इमेज या फिर प्रिंट, उससे टेक्स्ट को प्रिंट करते हैं, किस पर? पेपर पर। ये मैचिंग है, match the parts of a computer with their with their picture. देखिए Keyboard है ये, this is keyboard and this is mouse and this is speakers and this is printer. ये है आपके मैचिंग। अब इस लेसन में ना एक ये वाला पार्ट दिया गया है जिसमें आपको ये फिल करने, पिक्चर दी गई है। Fill the cross word with the help of pictures hints. Hints दिए गए हैं, इनकी हेल्प से आपको इनके नेम कंप्लीट करने हैं। जैसे ये है ये C.P.U. है, इधर ये Printer है, तो ये आपके लिए बना दिया गया है, आप इसको कंप्लीट कर लीजिएगा। Thank you for watching this video. Video अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके हमें ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। और अगर हमारे चैनल पर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। Thank you.